लेकिन मजा ये है कि यहां कांग्रेस मर रही है और वहां पाकिस्तान रो रहा है।
पाकिस्तान के फॉर्मर एक मिनिस्टर रह चुके हैं फवाद चौधरी, उन्होंने राहुल गांधी की तारीफ़ की।
जो फवाद चौधरी हैं, पाकिस्तान के पॉलिटिशियन भी हैं और फॉर्मर मिनिस्टर रहे हैं, उन्होंने इस वीडियो के ऊपर एक tweet किया और वो तीन अल्फाज का था कि Rahul on fire.
Former Pak Minister Fawad Chaudhry, who shared a clip of Rahul Gandhi's speech and the caption was Rahul on fire.
Bharat के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ये कहा है कि अब तो ये नया इंडिया है, हम तो घर में घुस के मारेंगे, उनके होम टर्फ पे मारेंगे।
बेइज्जती, इंसल्ट मिली है, जलालत मिली है।
This is his tweet on Rahul Gandhi. Rahul on fire. This is what the Prime Minister was referring to.
एक चीज़ नज़र आती है कि उनकी नज़र में अब पाकिस्तान की वो अहमियत नहीं है और भारत ये तासुर देता है कि अब भारत के लिए पाकिस्तान मैटर नहीं करता।
The mindset with which Fawad Chaudhry is going after PM Modi.
UP में कहते हैं ना छिछोरे लड़के जो होते हैं, वो छिछोरा टाइप का आदमी है वो, he is not to be taken seriously. जैसे उसको पाकिस्तानियों ने भी बड़ा ट्रोल करा।
जिसके हाथ में कभी बम गोला था उसके हाथ में आज भीख का कटोरा है।
और आपको पता है प्राइम मिनिस्टर मोदी तो पाकिस्तान का जिक्र ही नहीं करते थे, हमने बड़ी दफ़ा जिक्र किया, इग्नोर करते। इंडिया की पॉलिसी पाकिस्तान को है इग्नोर करने की। पाकिस्तान के फॉर्मर एक मिनिस्टर रह चुके हैं फवाद चौधरी, उन्होंने राहुल गांधी की तारीफ़ की और बीजेपी ने उसको एज ए कमेंट ले लिया है और ये कहा कि ये पार्टनरशिप है, ये पार्टनरशिप उस मुल्क के, के दरमियान है, उस मुल्क की कांग्रेस के साथ है जो इंडिया के अंदर दहशतगर्दी स्पॉन्सर करता है और जिसे वो कह रहे हैं और कांग्रेस मुल्क को कमज़ोर कर रही है। सो ये आप इमेजिन करें कि अब वो कह रहे हैं कि जी पाकिस्तानी लीडर जो है ना वो दुआएं कर रहे हैं शहजादे के लिए, ठीक है। आ, कल उन्होंने कहा कि आपने देखा होगा, आ, आ, मैं तो वैसे ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ, मैंने वो देखा था कहीं पे फवाद चौधरी ये बात कर रहे हों, तो मे बी फवाद चौधरी को लाया गया होगा उस शो में डिस्कशन करने के लिए। उसकी वजह यह है कि बहुत सारे अमूमन एक तो मैं ट्रेंड आपको बता दूं कि ये जो पाकिस्तान का इलेक्शंस हुए थे दो फरवरी में, इस पे इंडिया ने कम्प्लीटली बायकॉट किया पाकिस्तान का, तो कोई लंबी चौड़ी इंडियन मीडिया के अंदर पाकिस्तान की डिस्कशन नहीं हुई। उन्होंने कहा जी हमने इग्नोर करना है, ठीक है जी। अभी क्योंकि एक हालात पैदा हुए हैं, फवाद चौधरी जेल से निकले हैं अभी और उन्होंने आके समझा, कहा जी कि कांग्रेस जो है या राहुल गांधी जो है वो सॉफ्ट है, ठीक है, वो सेकुलर हिंदू की इंडिया की बात कर रहे हैं। सो narendra modi ने इस चीज़ को पकड़ लिया कि देखो जी पाकिस्तानी तो कांग्रेस को लाने की दुआएं कर रहे हैं, और मैं, मैं इस बात पे मुझे कोई बईद नहीं है कि हो सकता है बीजेपी ने कहा हो टीवी वालों को कि आप ज़रा उनका इंटरव्यू करें, क्योंकि ऑलरेडी उनकी एक इंक्लिनेशन है इस तरफ। मैं I can I can look into it, मतलब ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। और हमारे पाकिस्तानी लीडर जो हैं, रादर देन कि वो कमेंट ही ना करते क्या और है, उन्होंने एक मौका दे दिया है कि बीजेपी को कि वो जनाब कमेंट करें। और आपको पता है प्राइम मिनिस्टर modi तो पाकिस्तान का जिक्र ही नहीं करते थे, हमने बड़ी दफ़ा जिक्र किया, इग्नोर करते। इंडिया की पॉलिसी पाकिस्तान को है इग्नोर करने की, लेकिन इलेक्शंस के अंदर डिस्कस करना ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि उससे एक माहौल बनता है। This is how politicians do, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आ, और जिसे वो कहेंगे ना कि अब वो पाकिस्तान को कह रहे हैं जी कि ये अच्छा जिसके हाथ में पहले ग्रेनेड बॉम्ब हुआ करते थे, आज उनके हाथ में कटोरा है, ठीक है जी। आ, तो जब कांग्रेस हुआ करती थी उस वक्त दहशतगर्दी हुआ करती थी, और जब से ये लोग पावर से गए हैं अब चीज़ें बेहतर होनी शुरू हो गई है, क्योंकि modi आ गया है, बीजेपी आ गई है, हम घुस के मारते हैं। सो इस तरह की चीज़ें जो हैं, और वो कहते हैं कि हम जो है वो दुनिया जो है वो पाकिस्तान हमें डॉसियर बेचता है, ठीक है, तो हम डॉसियर डोसियर नहीं बेचते, हम तो घुस के मारेंगे जी, ठीक है।
भारत किसी हद तक पाकिस्तान को एक हकारत की नज़र से देखता है। मतलब उसकी मिसाल ऐसे है कि ज़ाहिर है कि पाकिस्तान और भारत को एक ही दिन आज़ादी मिली, आप यूँ कह लें कि दो भाई थे वो अलग हो गए, और उसकी मिसाल ऐसे ही है कि अगर दो भाइयों में से एक भाई जो है वो अमीर हो जाए, उसके पास ज़्यादा पैसा आ जाए, और फिर जब उसके पास ज़्यादा पैसा आ जाता है तो नेचुरली जो शहर के अंदर जितने अमीर और जो एलीट होते हैं उनके साथ उसके ताल्लुकात बन जाते हैं, और फिर जो गरीब भाई है उसको नेचुरली वो बहुत हकारत की नज़र से देखता है। तो जो भारत का ऑब्वियसली पाकिस्तान के बारे में पर्सपेक्टिव है वो यही है, एक तरफ भारत क्योंकि ग्रो कर रहा है, दूसरी तरफ पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान पॉलिटिकली भी स्ट्रगल कर रहा है, तो इसलिए भारत ये कहता है कि अब अगर भारत की फॉरेन पॉलिसी देखें तो उसमें जो पाकिस्तान स्टैंड्स नोवेयर। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहाँ से क्या सीन हुआ, जो fawad choudhary हैं पाकिस्तान के पॉलिटिशियन भी हैं और फॉर्मर मिनिस्टर रहे हैं इमरान खान की गवर्नमेंट में, उन्होंने इस वीडियो के ऊपर एक tweet किया और वो तीन अल्फाज का था कि राहुल ऑन फायर।
अब उनको भी शायद नहीं पता था कि ये जो उनका tweet है तीन अल्फाज का, पाकिस्तान में तो शायद उसका इतना किसी को आ, कोई फिक्र भी नहीं थी। भारत में उसने आग लगा दी। भारत का जो प्राइम टाइम, जो मेन जो उनका मीडिया है, वहाँ पर उसके ऊपर पूरे पूरे शोज होना शुरू हो गए। बीजेपी के जो लीडर्स हैं उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि ये देखें एक एविडेंस आ गया है कि कैसे जो भारत की अपोजिशन जमातें हैं, जो कांग्रेस हैं, जो राहुल गांधी हैं, उनका गठजोड़ है पाकिस्तान के साथ, और कैसे पाकिस्तान जो है वो राहुल गांधी को देखना चाहता है कि वो अगले प्राइम मिनिस्टर बने। मतलब इतनी उसके ऊपर डिबेट हुई कि उस बयान के ऊपर, और अब मैं आपको बताऊंगा खास करके जो मेरी भारत में देखने वाली ऑडियंस है, कि जिस बयान के ऊपर मोदी साहब ने पूरी एक तकरीर दाग दी जो फवाद चौधरी साहब के हवाले से। अब फवाद चौधरी साहब की जो इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में जो स्टेटस है वो मैं आपको बताता हूँ कि ऑलरेडी आपको पता है कि इमरान खान के दौर में वो वज़ीर इत्तलाआत रहे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के वज़ीर भी रहे, बड़े प्रोमिनेंट ऑब्वियसली पॉलिटिशियन थे। लेकिन इमरान खान की हुकूमत के ख़ात्मे के बाद आपको पता है कि वो ज़ेर अताब रहे एस्टेब्लिशमेंट के, कई माह तक वो जेल में रहे, कुछ अर्सा पहले ही वो ज़मानत पर रिहा हुए हैं और इस वक्त वो पाकिस्तान के अंदर स्ट्रगल कर रहे हैं कि किसी तरीके से अगेन तहरीक इंसाफ में कम बैक करें। जितना उनके बयान को भारत में उन जो मीडिया है वो बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहा है और ख़ुद भारत के प्राइम मिनिस्टर narendra modi उसके ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं। I tell you कि पाकिस्तान में आई थिंक इस मौके के ऊपर फवाद चौधरी साहब आपको उनका कोई इंटरव्यू नहीं करेगा, उनका जो स्टेटस है, क्योंकि ना तो वो अभी वज़ीर हैं और स्पेशली मैंने कहा कि अभी भी वो एस्टेब्लिशमेंट के ज़ेर अताब हैं, और उनके बयान को इतनी ज़्यादा अहमियत देना, यहाँ से ये चीज़ एस्टेब्लिश होती है कि कैसे जो हमारे सियासतदान हैं वो आम लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। जो बीजेपी है, जो भारत के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने फवाद चौधरी साहब के बयान को इस तरीके से प्रेजेंट किया कि एज इफ़ जो पाकिस्तान, पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की रियासत कांग्रेस की हिमायत कर रही है। हालांकि फवाद चौधरी साहब की इस वक्त आटे में नमक के बराबर भी पाकिस्तान की सियासत में बिल्कुल भी कोई हैसियत नहीं है। लेकिन।